हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gangakitchenrecipe में। आज हम बनाएंगे गुड़ की गज्जक, मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया, केवल दो चीज़ों से बनी हुई एकदम कुरकुरी करारी गुड़ की और seeds से बनने वाली गज्जक। सर्दी आ गई है और सर्दी की खास मिठाई गुड़ की गज्जक वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। उसकी इतनी इजी रेसिपी कि वो ऐसे मतलब बिल्कुल करारी और क्रिस्पी बनेगी। आज मैं आपके साथ ऐसा सीक्रेट शेयर करने वाली जो अभी तक किसी ने भी नहीं बताया होगा। पहली बार में ही आपकी गज्जक बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनेगी और कोई ही खिचखिची नहीं होगी और ना कोई चिपचिपी होगी। बहुत ही अच्छी तरह से आपकी गज्जक बनने वाली है, तो जो बिगनर्स हैं वो भी आसानी से बना पाएंगे। मैं आज आपके साथ ऐसी गज्जक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो चलिए सबसे पहले हम गैस पर एक फ्राई पैन रख लेंगे। मैं फ्राई पैन रख रही हूँ, आप कढ़ाई भी रख सकते हो। तो फ्राई पैन के अंदर मैं seeds लूँगी पंपकिन थोड़े से, एक कटोरी लिए है मैंने और आधा कटोरी से थोड़ा सा कम मैं खरबूजा seeds लूँगी और गैस को लो फ्लेम पर करके हम रोस्ट कर लेंगे दोनों seeds को। आप कोई भी seeds यूज कर सकते हो, चाहे तो आप मूंगफली भी इसके अंदर डाल सकते हो। मैं केवल दोनों ही seeds के साथ गज्जक को बनाऊंगी। तो ऐसी सीक्रेट आपको बताऊंगी मार्केट वाली कि आपकी गज्जक बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो हमें ज़्यादा seeds को नहीं रोस्ट करना है बस। अब seeds रोस्ट हो गए हैं, मैं इन्हें एक बड़े बर्तन में डाल देती हूँ और उसी फ्राई पैन को मैं दोबारा गैस पर रख लूँगी, लेकिन मैं गैस को ऑन नहीं करूँगी। और उसमें एक कटोरी मैंने ये गुड़ डाला है, गुड़ ये नॉर्मल है और उसको मैंने चाकू से टुकड़े में कर लिया है। आप चाहे तो घिस कर भी ले सकते हो। पे क्या है कि मैंने गैस को ऑन नहीं करा है और मैं इसके अंदर अब तीन से चार चम्मच जो है पानी डाल दूंगी, क्योंकि हमें मेरा गुड़ थोड़ा सा मोटा है इसीलिए मैंने तीन से चार चम्मच करा है। अगर आप घिस कर ले रहे हो तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हो। तो अब मैंने गैस को ऑन कर लिया है और मैं धीरे-धीरे इसको मेल्ट करूंगी चलाते हुए। मैं आपके साथ वो सीक्रेट शेयर करने वाली हूँ जो मार्केट वाली गज्जक होती है ना, बिल्कुल वैसी गज्जक आपकी बनने वाली है, क्रिस्पी करारी और कुरकुरी गज्जक आपकी बनकर तैयार होगी। मैं आपको हर स्टेप बताऊंगी जिससे आपकी गज्जक आसानी से बनेगी और आपको कोई परेशानी नहीं होगी। ध्यान रहे गुड़ को चलाना बहुत ज़रूरी है, वरना क्या होगा कि गुड़ तले से लग जाएगा और गुड़ में कड़वाहट आ जाएगी। तो लगातार चलाते हुए हम गुड़ को मेल्ट करेंगे। हम गैस को लो मीडियम फ्लेम पर रखकर ही गुड़ को मेल्ट करेंगे। हम गुड़ की गज्जक बहुत आसानी से घर में बना सकते हैं, बस कुछ टिप्स फॉलो करने होते हैं। अब देखिए दो मिनट बाद ही गुड़ मेल्ट हो गया है और बहुत अच्छा सा दिखने लगा है। उसका रेड कलर कितना अच्छा आया है। गुड़ मेल्ट होकर एकदम लिक्विड हो गया है और उसके अंदर बबल्स भी दिखाई देने लगे हैं। मार्केट में जो है एक परफेक्ट गज्जक बनाने के लिए क्या करते हैं कि इसमें पीसी हुई चीनी डालते हैं, आप जो है साबुत चीनी मत डालना, इसमें दो चम्मच, ढाई सौ ग्राम गुड़ पर दो चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड कर लेना, आपकी गज्जक बिल्कुल मार्केट जैसी बनेगी। एक बार आप इस तरह से बनाकर देखना, बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट, मार्केट वाली कुरकुरी चिक्की बनकर तैयार होगी, बिल्कुल मार्केट वाली आपकी बनेगी। इसमें दो चम्मच पिसी हुई चीनी और आधा चम्मच घी डाल लेना, आपकी शाइनिंग और ग्लेज वाली चिक्की बनकर तैयार होगी, एकदम शाइनिंग होगी जैसे मार्केट की होती है। अब गुड़ को हम देखेंगे कि गज्जक के लिए तैयार है या नहीं। इसके लिए एक कटोरे में ठंडा पानी लेंगे और जैसे मैंने डाला है चम्मच से थोड़ा सा गुड़ उसके अंदर डालेंगे और थोड़ी देर के लिए रुकेंगे, फिर चेक करेंगे। देखो मैं खींच रही हूँ तब भी वो टूट नहीं रहा है, एक रबड़ की तरह से खींच रहा है, यानी कि अभी तैयार नहीं है गज्जक के लिए। अभी हमें वो टेक्सचर नहीं मिला है जो हमें गज्जक के लिए चाहिए, तो थोड़ा सा और पकाएंगे। लेकिन इस स्टेज पर गुड़ को चलाते रहना और गैस को लो फ्लेम पर रखना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल धान हटा तो एकदम से जल जाएगा गुड़। अभी आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छे से तैयार हो रहा है हमारा गुड़, बिल्कुल एकदम गज्जक की शेप में आता जा रहा है। तो थोड़ी सी कसर और बाकी है इसकी, तो इस तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। seeds के गज्जक बनाने से क्या है, आपको टेस्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, हेल्दी भी होगी आपके लिए। और आप सबसे बड़ी बात, आप उसको अपने हाथों से बना रहे हो अपने घर में। आप देख सकते हो गुड़ अच्छे से फूल भी गया है और गाढ़ा भी हो गया, पक गया अच्छे से। तो अब हम दोबारा से चेक कर लेंगे कि गुड़ गज्जक के लिए तैयार है या नहीं। वही फार्मूला अपनाएंगे, एक बर्तन में नॉर्मल पानी या ठंडा पानी लेंगे और उसमें चमचे से उसमें थोड़ा सा गुड़ उसके अंदर डाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए रुकेंगे, क्योंकि गुड़ जो है गर्म होता है तो हाथ तुरंत ही अगर हम हाथ लगाएंगे, इकट्ठा करेंगे तो हाथ जल जाएगा। तो थोड़ी देर रुक के हम चेक करेंगे, गुड़ की शेप बनाते हुए देखेंगे, गोली बनाकर। देखिए अब ये शीशे की तरह टूट रहा है तोड़ने से, अभी खिंच नहीं रहा रबड़ की तरह, एक तरह से जैसे शीशा तोड़ते हैं ना उस तरह ये टूट रहा है। तो यानी कि बनकर तैयार हो गया है गज्जक के लिए, गुड़ तैयार है। अब इसमें थोड़ी सी हम मैं सौंफ डालूंगी टेस्ट के लिए और थोड़ी सी डालूंगी फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर, और अब थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर। ये मार्केट वाला सीक्रेट है बेकिंग पाउडर का। इसके अंदर बेकिंग पाउडर डालेंगे और अच्छे से चलाएंगे। जब ये बहुत अच्छे से फूल जाएगा, फूल कर तैयार हो जाएगा, तो हम अप-, जल्दी से हम अपना जो seeds हमने रोस्ट करके रखे हुए हैं वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे, क्योंकि अब हम इसे ज़्यादा नहीं चलाएंगे वरना ये जल, जल जाएगा। तो अब फटाफट जल्दी से हम एक प्लेट तैयार कर लेंगे जिसमें कि हमने घी लगा रखा है। तो प्लेट के अंदर हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। अब प्लेट के अंदर सारा मिक्सचर हम डाल देंगे। प्लेट को आप पहले ही तैयार कर लेना, अगर उस टाइम तैयार करोगे जब बनकर तैयार होगा तो आपके मिक्सचर जल सकता है। तो गुड़ का सारा मिक्सचर हमने प्लेट में डाल दिया है। अब आगे हम क्या करेंगे कि इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे, बिल्कुल ठंडा नहीं होने देंगे, तुरंत ही हम इसको इकट्ठा करेंगे। और जिस भी बर्तन में आपको शेप देनी है, मैं यहाँ एक कटोरी ले रही हूँ छोटी वाली जो फ्लैट होती है, उसी कटोरी में मैं शेप दूंगी। तो चार कटोरियाँ मैंने तैयार कर ली है, आप देख सकते हो बहुत अच्छे से चारों कटोरियाँ भरकर तैयार हुई है मेरी। आप पहले से ही कटोरी में भी और प्लेट में भी घी लगा कर रख लेना तो जल्दी आपका काम हो जाएगा। आप चाहे तो किसी की हेल्प भी ले सकते हो, क्योंकि गरम गरम में ही ये मिक्सचर डालना होता है, जब ही चिक्की अच्छे से तैयार होगी। और इसको ज़्यादा पतला नहीं बनाना, बिल्कुल थोड़ा सा थिक रखना है, जैसे मार्केट वाली चिक्की होती है ना, गज्जक होती है, उसी की तरह हमें अपनी गज्जक तैयार करनी है। आप देख सकते हो मैंने एक घंटे के लिए ठंडा करने के लिए रख दी थी गज्जक। अब एक घंटे बाद गज्जक बनकर तैयार हो गई है। उसे निकाल रहे हैं तो बड़े आसानी से ही वो कटोरी से बाहर निकल रही है, क्योंकि हमने कटोरी को ग्रीस अच्छे से कर लिया था। अब ये बिल्कुल मार्केट वाली शेप आ गई है गज्जक की। तो आप अगर अच्छे से बनाना चाहते हो तो सब तैयारी आप पहले से ही करके रखना। अभी मैंने आपके साथ गज्जक के सारे टिप्स बताए, अगर आप सारे टिप्स फॉलो करके गज्जक बनाओगे तो बहुत आसानी से और परफेक्ट गज्जक बना पाओगे। गज्जक देखने में भी बहुत सुंदर दिख रही है, क्योंकि सारे स्टेप के साथ हमने फॉलो करके चिक्की को बनाया है। तो आप भी ऐसे ही बनाइए। तो आप बनाइए इस सीक्रेट से, चाहे आप बनाइए मूंगफली की गज्जक, चाहे आप बनाइए seeds की गज्जक, आप चाहे तो ड्राई फ्रूट की गज्जक भी बना सकते हो ऐसे ही। तो आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।